Hey guys, welcome to Goal Getter. आज मैं आपको proposal के बारे में बताने वाली हूँ कि जो प्रस्ताव है, जो बिल है, राज्य के निर्माण से रिलेटेड जो बिल है वो सदन में कैसे पेश होता है, इसके बारे में बताने वाली हूँ। तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के एंड तक। चलिए तो शुरू करते हैं। मैंने जैसे कि आपको कल भी बताया था कि जो बिल है, राज्य के निर्माण से संबंधित जो बिल होता है वो आर्टिकल थ्री के अंडर बनता है, अनुच्छेद तीन के अंडर ये बनता है। और जो इसका प्रस्ताव है वो कोई से भी हाउस में पेश किया जा सकता है, सदन के, संसद के कोई से भी हाउस में इसे पेश करा जा सकता है। लेकिन इस पे जो है, इस पे कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगा रखी हैं। वो रेस्ट्रिक्शन क्या है? These restrictions are that no bill shall be introduced in the parliament until the prior recommendation of the president. जब तक कि हम राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति नहीं ले सकते, ले लेते, तब तक कि कोई भी बिल हम संसद में पेश नहीं कर सकते। एक तो ये हो गई। दूसरी क्या है? If that bill contains the provision of alteration of name, area and boundary of the state, it shall be the duty of the president to refer that bill to the affected state or state legislator to know the opinion, and president also specified some time in that bill to give the respective state their opinion. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर जो ये बिल है, जो संबंधित बिल है, जिस राज्य के नेम एरिया बाउंड्री को अगर हमें चेंज करना है, उससे जो अफेक्टेड स्टेट है उसकी स्टेट लेजिस्लेचर, उसकी विधानसभा या फिर विधानमंडल में उसे पेश करना ज़रूरी है। ये जो है ये एक ड्यूटी है, जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट की ये एक ड्यूटी है कि वो उसे उसके विधानमंडल में ज़रूर भेजेंगे। पहले अपनी रिकमेंडेशन देने से पहले, अपनी अनुमति देने से पहले वे उसे उसके विधानमंडल में ज़रूर भेजेंगे या विधानसभा जो भी उस राज्य में होगी उसमें ज़रूर भेजेंगे, उनके ओपिनियन जानने के लिए कि उनका ओपिनियन क्या है। प्रेसिडेंट उन्हें कुछ टाइम भी देंगे कि जिसमें वे अपनी राय दे सकते हैं कि वे क्या चाहते हैं। लेकिन उनकी जो राय होंगी, मैंने पहले भी बताया था आपको इससे पहले lecture में कि उनकी राय प्रेसिडेंट पे बाध्यकारी नहीं होंगी। वे चाहे तो उस राय को मान सकते हैं और चाहे तो नहीं मान सकते हैं। बस इनके लिए सिर्फ एक ये रेस्ट्रिक्शन है कि इन्हें ये करना पड़ेगा, otherwise that is not the boundation on the president. Okay, तो मैं आपको बताती हूँ कि ये जो बिल है ये पेश करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है। We can initiate that bill in either houses of the parliament. कोई से भी हाउस में पार्लियामेंट के हम यह बिल पेश कर सकते हैं। मान लो ये एक पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में क्या होगा, एक अपर हाउस होगा दैट इज राज्यसभा एंड एक लोअर हाउस होगा that is Lok Sabha. Rajya Sabha and Lok Sabha, these are the two houses of parliament. जो राज्यसभा है, चाहे तो हम राज्यसभा में इनिशिएट कर लें, चाहे लोकसभा में इनिशिएट कर लें, इन दोनों हाउसेज में से कोई से भी हाउसेज में बिल इनिशिएट किया जा सकता है।
Bill, bill शुरू अगर करने से पहले हमें क्या ज़रूरत होगी? प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन की ज़रूरत होगी, पूर्व अनुमति की ज़रूरत होगी। उसकी पूर्व अनुमति देने से पहले जो प्रेसिडेंट है वो अफेक्टेड स्टेट को अपना अपना ये जो बिल है एक टाइम के साथ भेजेंगे उनकी राय जानने के लिए। जब उनकी राय आ जाती है, आए या ना आए उस स्पेसिफाइड स्पेसिफाइड टाइम में कोई मैटर नहीं करता है। फिर जोन सा भी हाउस ये लाना चाहता है बिल, उसी हाउस में ये बिल आ जाएगा। लोकसभा लाना चाहती है तो लोकसभा में ये इनिशिएट कर दिया जाएगा, राज्यसभा लाना चाहता है तो राज्यसभा में ये इनिशिएट कर दिया जाएगा। एंड ये जो बिल है ये एक सिंपल बिल होगा, that that bill is a simple bill. एक साधारण ये बिल होगा, साधारण विधेयक होगा, सिंपल बिल, साधारण विधेयक। जो ये विधेयक होगा, बिल होगा, ये proposal के रूप में आएगा, प्रस्ताव के रूप में आएगा, प्रस्ताव विधेयक जिसे बोलेंगे। कोई भी चीज़, आपको ये जानना जरूरी है कि कोई भी चीज़ जब संसद के अंदर पेश की जाती है उसे हम प्रस्ताव कहते हैं। वो प्रस्ताव जब संसद में पेश हो रहा है उसे हम विधेयक कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, विधेयक मतलब बिल, प्रस्ताव मतलब proposal, ठीक है। तो इसके बाद क्या होता है, इसके बाद ये होता है कि सिंपल मेजोरिटी से सिंपल बिल है, जब ये सिंपल बिल है तो ये सिंपल मेजोरिटी से पास किया जाएगा। सिंपल मेजोरिटी से पास करने का मतलब क्या है? साधारण बहुमत, सिंपल मेजोरिटी, साधारण बहुमत। साधारण बहुमत कितनी होती है? जो भी हाउस है, हाउस का के टोटल कुल उपस्थित सदस्य संख्याओं का आधा जो होता है वो सिंपल मेजोरिटी होती है, साधारण बहुमत होती है। कुल सदस्य संख्या मान लो राज्यसभा में अगर ये बिल इनिशिएट हो रहा है, अगर राज्यसभा में ये बिल इनिशिएट हो रहा है तो उसमें टोटल सीट्स कितनी होती है? मान लो लोकसभा में हमने ये बिल इनिशिएट किया, लोकसभा में अगर हमने ये इनिशिएट किया बिल तो उसमें टोटल सीट कितनी होती है? टोटल सीट्स, टोटल सीट्स होती है 545, 545 सीट होती है। तो सिंपल मेजोरिटी के लिए क्या करना पड़ेगा, साधारण बहुमत के लिए क्या करना पड़ेगा, उसका आधा। सिंपल मेजोरिटी क्या होगी? सिंपल मेजोरिटी 545 का आधा मतलब कि 273 प्लस, ठीक है। इतना जो है, इतनी मेजोरिटी, इतनी बहुमत होनी ज़रूरी है किसी भी पास, किसी भी बिल को रेस्पेक्टिव हाउस में, सदन में पेश कराने के लिए, ठीक है। चाहे वो लोकसभा में पेश किया जाए, चाहे वो राज्यसभा में पेश किया जाए, कोई से भी हाउस में हमें उसे पेश करना हो, पास करवाना हो, उसमें उस सिंपल मेजोरिटी से ही दोनों हाउसेज में पास होगा और ये जो बिल होगा इसे हम सिंपल बिल कहेंगे, ठीक है। ये जो कंडीशन दी गई है, ये कंडीशन आर्टिकल थ्री के अंडर जो भी हम प्रस्ताव पारित करेंगे सिर्फ उसी के लिए ही है, अदर बिल से उसका कोई कनेक्शन नहीं है, सिर्फ इसी के ही लिए है, ठीक है। उसके बाद अगर जब हम दोनों हाउसेज में पास इसे करवा लेंगे, लोकसभा में पास करा लिया हमने, राज्यसभा में पास करा लिया हमने, उसके बाद हम क्या भेजेंगे, इसे प्रेसिडेंट के साइन के पास के लिए भेजेंगे। एंड then president के साइन होते ही, उनकी असेंट मिलते ही, मतलब कि असेंट मीन्स अनुमति मिलते ही, ये क्या बन जाएगा, ये बिल एक एक्ट बन जाएगा। Then this bill will become an act. Okay, so I think you understand all the things which I have covered in this lecture. So this is the end of the video. If you like this lecture, then please do like, share and subscribe this channel. Thanks for watching this video. Bye bye and have a nice.